दोस्तों, अगर आप भी shubmanGill और यशस्वी जायसवाल को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, Zimbabwe के मैदान पर चौथे टी ट्वेंटी मैच में जायसवाल और गिल का प्रदर्शन और टीम इंडिया की ऐतिहासिक जीत देखकर केवल पूरा क्रिकेट जगत खुशी से नहीं झूम उठा, बल्कि टेनिस स्टार खिलाड़ी Saniya Mirza का भी सीना गर्व से चौड़ा हो गया और भारतीय खिलाड़ियों के लिए कह दिया कुछ ऐसा कि जीत लिया करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल। तो आखिर Saniya Mirza ने कैसे बेहद शानदार अंदाज में जायसवाल और गिल के लिए पड़े तारीफों के कसीदे, कैसे सानिया ने बता दिया जायसवाल को सुपर हीरो। Saniya Mirza ने क्या कुछ कहा ये तो हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है यशस्वी जायसवाल और shubmanGill में कौन सबसे खतरनाक खिलाड़ी है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारत और Zimbabwe के बीच चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला हरारे के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में भारतीय कप्तान shubmanGill ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और Zimbabwe को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। Zimbabwe की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत के सामने इस ओवर में एक सौ बावन रनों का लक्ष्य सात विकेट खोकर दी। Zimbabwe की तरफ से सबसे अधिक रन कप्तान sikandarRaza ने छियालीस रनों की पारी खेली। वहीं भारत की तरफ से KhaleelAhmed ने दो विकेट लिए। Zimbabwe के द्वारा दिए गए लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया एक बार फिर मैदान पर दहाड़ लगाने के लिए जायसवाल और गिल एक साथ उतरते हैं और उतरते ही इन दोनों बल्लेबाजों ने तहलका मचाना शुरू कर दिया। पहले ही ओवर से गेंदबाजों की बेरहमी से कुटाई की। दोनों खिलाड़ियों ने सौ रनों की साझेदारी बनाई। उसके बाद मैदान पर अपना प्रचंड रूप अपना लिए। चतारा से लेकर sikandarRaza, मुजरबानी, यहां तक कि नगरवा को भी इन दोनों बल्लेबाजों ने कूटा और भारत के जीत की नींव बिछा दी। टीम इंडिया का स्कोर ग्यारह ओवर में ही एक सौ पंद्रह रनों तक पहुंच चुका था। जीत के काफी करीब आ चुके थे। देखते ही देखते भारतीय टीम ने इस मुकाबले को बड़े ही आसानी से अपने नाम कर लिया। भारत की यह ऐतिहासिक जीत देखकर पूरा स्टेडियम खुशी से झूम उठा। हर तरफ जायसवाल और गिल की तारीफ होने लगी थी। वहीं जायसवाल का तो डंका बज रहा था। उन्होंने अपनी बल्लेबाजी से हर किसी का दिल जीत लिया। पूरे हिंदुस्तान में इन युवा खिलाड़ियों के प्रदर्शन से हर कोई खुश था। साथ ही साथ भारत की जीत देखकर टेनिस स्टार खिलाड़ी Saniya Mirza भी खुशी से झूम उठी और फिर जायसवाल और गिल के लिए कह दिया कुछ ऐसा कि करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल ही जीत लिया और Saniya Mirza का बयान सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होने लगा। तो चलिए हम आपको Saniya Mirza का वो बयान सुनाते हैं, क्या कुछ उन्होंने इस युवा टीम के लिए कहा है। Saniya Mirza ने जायसवाल और गिल के प्रदर्शन और भारत की जीत पर बयान देते हुए कहा कि वाह युवा खिलाड़ी, आपने इतिहास रच दिया। बिना सीनियर खिलाड़ी की टीम ने Zimbabwe में भी अपना झंडा गाड़ दिया है। मैं कप्तान shubmanGill और यशस्वी जायसवाल के जितनी तारीफ करूं कम है। शानदार कप्तानी का नजारा दिखाया।
अच्छी बल्लेबाजी की। जायसवाल ने अकेले गेंदबाजों की धज्जियाँ उड़ाई, अपनी टीम को कभी ना भूलने वाली जीत दिला दी। मेरे पास तो इन युवा खिलाड़ियों के लिए शब्दों की कमी है, मैं जितनी भी तारीफ करूं इन खिलाड़ियों की कम है। ये आगे भारत का और नाम रोशन करेंगे। मुझे लगता है कि अब इन्हीं खिलाड़ियों में से कोई एक खिलाड़ी स्टार बनेगा, आगे चलकर जरूर भारत का नाम रोशन करेगा। शानदार खेल दिखाया युवा खिलाड़ियों ने। पुरानी टीम से भी काफी मजबूत ये नई टीम दिखाई दे रही है। जीत की ढेर सारी बधाई। दोस्तों, देखा आपने किस तरीके से Saniya Mirza ने भारत की जीत पर दिल जीत लेने वाला बयान दिया। लेकिन आपको क्या लगता है, shubmanGill और यशस्वी जायसवाल में कौन सबसे खतरनाक खिलाड़ी है? कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, Zimbabwe के खिलाफ चौथे टी ट्वेंटी मैच में दहाड़ा यशस्वी जायसवाल का बल्ला, पहले ठोका तूफानी शतक और फिर अंतिम दो गेंद पर दो छक्के जड़कर टीम इंडिया को दिलाई कभी ना भूलने वाली जीत। तो आखिरकार जब अंतिम दो गेंद पर इंडिया को चाहिए थे 12 रन, कैसे यशस्वी जायसवाल ने लिखा अपने बल्ले से नया इतिहास, कैसे अपने बल्ले से Zimbabwe की गेंदबाजों की उड़ाई धज्जियां, कैसे नामुमकिन जीत को जायसवाल ने Zimbabwe के जबड़े से छीना, कैसे जायसवाल की बल्लेबाजी देखकर थर-थर कांपने लगा Zimbabwe, कैसे अंतिम ओवर में जायसवाल के छक्के से टीम इंडिया को मिली यादगार जीत। दोनों टीमों के बीच खेले गए अंतिम गेंद तक रोंगटे खड़े कर देने वाला रोमांचक मैच की पूरी हाईलाइट तो हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है shubmanGill और यशस्वी जायसवाल में कौन है सबसे खतरनाक प्लेयर? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, चौथा टी ट्वेंटी मैच खेलने के लिए एक बार फिर भारत और Zimbabwe के आमने सामने हरारे मैदान में ये दोनों टीमें नजर आई हैं। ये मुकाबला दोनों टीमों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण था। मैच में कप्तान shubmanGill ने टॉस जीतकर Zimbabwe को पहले बल्लेबाजी करने का न्योता दिया, लेकिन Zimbabwe टी ट्वेंटी मैच में कुछ ऐसा कर जाएगा इसकी उम्मीद तो शायद किसी ने भी नहीं की थी। Zimbabwe की शुरुआत तो बेहद खराब रही। भारतीय युवा गेंदबाजों ने शुरुआत में कई विकेट निकालकर टीम इंडिया को मैच में हावी रखा, लेकिन उसके बाद sikandarRaza और brianbennett ने मिलकर भारतीय गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी। एक के बाद एक इन दोनों खिलाड़ियों ने कई चौके छक्के लगाकर अपनी टीम को 100 रनों की साझेदारी बनाकर 150 रनों के पास पहुंचा दिया। दोनों बल्लेबाजों ने अर्धशतक ठोके। वहीं अंत में मायर्स के साथ मिलकर मसाकाजा ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए केवल 18 गेंद पर 52 रनों की पारी खेलकर अपनी टीम को 200 रनों के पास पहुंचा दिया और भारत के सामने पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया। ये इस स्कोर को देखकर भारतीय खेमे में मायूसी छा गई और पूरा क्रिकेट जगत Zimbabwe की बल्लेबाजी से हैरान हो गया। अब भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाजों पर इस लक्ष्य को जल्द से जल्द हासिल कर अपनी टीम को जीत दिलाने की अहम जिम्मेदारी थी। इन्हीं इरादों को सच करने के लिए रनों की ताबड़तोड़ बरसात करने यशस्वी जायसवाल के साथ कप्तान shubmanGill की जोड़ी मैदान में उतरी। इन दोनों खिलाड़ियों ने अपना सारा गुस्सा मासूम Zimbabwe गेंदबाजों पर उतारना शुरू कर दिया। आपको बता दें, जहां एक तरफ shubmanGill ने आते ही पहले ही गेंद पर तूफानी छक्का बटोर कर अपना खाता खोला था, तो यशस्वी ने भी शानदार कवर ड्राइव चौका जड़कर अपनी पारी की शुरुआत की थी। इन दोनों का बल्ला पावर प्ले में जमकर गरजा। 6 ओवरों का बखूबी फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने अपनी टीम को पैंसठ रनों तक पहुंचा दिया था, जीत की नींव बिछा दी थी। ऐसा लगा था कि अब तो टीम इंडिया को कोई हरा ही नहीं सकता, लेकिन फिर होता है Zimbabwe की वापसी का शंखनाद। एक बार फिर चलता है मिल्टन मसाकाजा का जादू। जिस तरीके से उन्होंने सभी बल्लेबाजों को अपनी धुन पर नचाया, वहीं वैसे ही हमें इस मुकाबले में भी देखने को मिला। जी हाँ दोस्तों, हैमिल्टन मसाकाजा ने आते ही लगातार दो गेंदों पर पहले कप्तान shubmanGill तो फिर अगली ही गेंद पर विकेट कीपर संजू सैमसन को चलता कर भारतीय टीम को करारे झटके दिए थे। shubmanGill 29 रन बनाकर पवेलियन लौटे तो वहीं संजू सैमसन को खाता भी खोलने का मौका नहीं मिला। अचानक से टीम इंडिया की कमर टूट चुकी थी, Zimbabwe मैच में वापस आ चुकी थी। इसके बाद मैदान पर RinkuSingh यशस्वी जायसवाल का साथ देने के लिए आ गए। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर खूब तबाही मचाई और टीम इंडिया के स्कोर को 10 ओवर में ही 110 रन तक पहुंचा दिया, जहां यशस्वी जायसवाल ने tendaichatara की गेंद पर सिंगल लेकर केवल 31 रन पर अपना अर्धशतक पूरा किया। इसके बावजूद इनका बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा था। रिंकू के साथ मिलकर यशस्वी जायसवाल ने अर्धशतकीय साझेदारी पूरी की। जायसवाल की बल्लेबाजी देखकर यही लग रहा था कि आज Zimbabwe के गेंदबाजों की शामत आई हो। जायसवाल बेरहमी से गेंदबाजों की धुनाई कर रहे थे। देखते ही देखते उन्होंने केवल अट्ठावन गेंद पर तूफानी शतक जड़ दिया और अपनी टीम को जीत की तरफ बढ़ा दिया, क्योंकि यशस्वी जायसवाल अकेले ही Zimbabwe के लिए यमराज बने हुए थे। लेकिन वही RinkuSingh अपना विकेट sikandarRaza को दे बैठे। टीम इंडिया का तीसरा विकेट गिर गया। भारतीय टीम एक बार फिर मुसीबत घड़ी में आने लगी। RinkuSingh टीम के लिए 40 रन बनाकर पवेलियन लौट गए, लेकिन अब यशस्वी जायसवाल का साथ देने मैदान पर abhisheksharma आ चुके थे और मुकाबला आखिरी तीन ओवरों में जा चुका था, जहां टीम इंडिया को जीत के लिए अभी भी चौवन रनों की दरकार थी। Zimbabwe की जीत निश्चित मानी जा रही थी। अठारहवां ओवर लेकर आए Zimbabwe के सर्वश्रेष्ठ तेज गेंदबाज हैमिल्टन मसाकाजा और फिर क्या था, स्ट्राइक पर मौजूद abhishekSharma ने इस ओवर में अपनी क्लास दिखाई। उन।